ट्वेंटी मिनट में आप कैसे पिंटरेस्ट के ऊपर एफर्ट मार्केटिंग स्टार्ट कर सकते हैं, आज मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों पिंटरेस्ट के ऊपर एफर्ट मार्केटिंग स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले आपको रिसर्च करना है। आपको एक ऐसे टॉपिक को फाइंड करना है जिसके ऊपर हम अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर सकें। एंड रिसर्च करने के लिए हम यहाँ पर इस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है trends dot Pinterest dot com. बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट है। बेसिकली पिंटरेस्ट का एक फीचर है जिसके माध्यम से आप यहाँ पर यह पता लगा सकते हैं कि इस समय पिंटरेस्ट के ऊपर कौन सा टॉपिक ट्रेंड्स में चल रहा है, जिसके ऊपर आप अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और बहुत सारा ट्रैफिक आप अपने प्रोफाइल और पिंस के ऊपर ला सकते हैं। तो इसी का यूज़ कर कर हम यहाँ पर एक टॉपिक फाइंड करने वाले हैं। तो टॉपिक फाइंड करने के लिए आपको यहाँ पर बहुत सारे तरीके मिल जाते हैं। जैसे कि पहले आपको यहाँ पर टॉप ट्रेंड्स मिल जाते हैं जिसके माध्यम से आप यहाँ पर लास्ट थर्टी डेज़ में ये पता लगा सकते हैं कौन सा टॉपिक लास्ट थर्टी डेज़ में अच्छे से वर्क कर रहा है। उसके अलावा आपको यहाँ पर डिस्कवर ट्रेंड्स का ऑप्शन मिल जाता है जिसके माध्यम से भी आप यहाँ पर कीवर्ड्स फाइंड कर सकते हैं जो पिछले हफ्ते, महीने और साल के अंदर अच्छे से वर्क कर रहा है। सभी के आइडियाज़ भी आपको यहाँ पर मिल रहे हैं, उसके ऊपर भी आप वर्क कर सकते हैं। जैसे कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर इसके ऊपर वर्क किया है, काफ़ी अच्छे से रिसर्च किया है एंड मुझे यहाँ से एक टॉपिक मिल चुका है। टॉपिक हमारे यहाँ पर क्या है, कॉलेज बैग्स। उसी के ऊपर हम अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट करेंगे। पर कॉलेज बैग बहुत ही बड़ी टर्म है, पहले हमें उसको ड्रिल करना पड़ेगा और इसके अंदर से बहुत सारे कीवर्ड्स निकालने पड़ेंगे जिसके ऊपर हम अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। तो कॉलेज बैग कीवर्ड को ड्रिल करने के लिए हम यहाँ पर एक वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं जिसका नाम है रेब्रॉब डॉट कॉम। इस वेबसाइट का लिंक आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, तो मेक श्योर आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लें ताकि आप इस वेबसाइट का एक्सेस ले सकें फ्री में। ओके, तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर जाना है। अब इसके माध्यम से हम यहाँ पर कीवर्ड रिसर्च करेंगे और हम अपने टॉपिक को ड्रिल करेंगे। तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको टूल्स इसके ऊपर क्लिक करना है, कीवर्ड टूल्स इसके ऊपर क्लिक कर देना है। आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर अपना मेन कीवर्ड डालना है, देन एक्सप्लोरर इसके ऊपर क्लिक करना है, सबमिट इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने आपके कीवर्ड के बहुत सारे कीवर्ड्स मिल जाएंगे जिनके वॉल्यूम्स भी आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। डिफ़िकल्टी का आइडिया भी आपको लग जाएगा कि आपको इन कीवर्ड्स पर वर्क करना है या नहीं करना है। अगर आप इन कीवर्ड्स पर वर्क करोगे कितना आपको मंथली ट्रैफिक मिल सकता है व कितना आपको यहाँ पर रैंक करवाने में दिक्कत होगी, सारी जानकारी भी आपको यहाँ पर मिल रही है।
जैसे कि पहला टॉपिक आपको यहाँ पर मिल रहा है कॉलेज बैग फॉर मेंस का, तो आप इस पर वर्क कर सकते हैं और उनचास सौ का आपको यहाँ पर वॉल्यूम मिलेगा और डिफिकल्टी लो है। कॉलेज बैग्स फॉर गर्ल्स, इस टॉपिक के ऊपर भी आप वर्क कर सकते हैं। चवालीस सौ का आपको यहाँ पर वॉल्यूम मिलेगा और डिफिकल्टी इसकी भी लो है। College bags for women, college bags for boys, college bags under 500, इस प्रकार से आपको यहाँ पर बहुत सारे कीवर्ड्स मिल रहे हैं जिनके ऊपर वर्क स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर आइडियाज़ लेना है तो आपको यहाँ पर आना है, आइडियाज़ इसको चूज़ करना है। इसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर आइडियाज़ भी मिल जाएंगे, मीन्स आपको किस तरीके से इन कीवर्ड्स के ऊपर वर्क करना है। तो मैं यहाँ पर एक्सप्लोरर का यूज़ करने वाला हूँ, तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा और इसी कीवर्ड के ऊपर मैं यहाँ पर अपना पूरा कंटेंट बनाने वाला हूँ। तो यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लूँगा। अब आपको अपने कीवर्ड के अकॉर्डिंग प्रोडक्ट्स फाइंड करना है जिसको हम पिंटरेस्ट के ऊपर प्रमोट करना चाहते हैं। तो कीवर्ड्स को हम यहाँ से कॉपी करेंगे और प्रोडक्ट फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं अमेज़ॉन का। तो सिंपली आपको जाना है अमेज़ॉन के ऊपर और इसके ऊपर अपना एसोसिएट अकाउंट क्रिएट कर लेना है। मीन्स इसके ऊपर आपको अपना एफिलिएट अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अब आपको सर्च के ऊपर आना है, यहाँ पर आपको अपना कीवर्ड डालना है, सर्च इसके ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने बहुत सारे प्रोडक्ट्स आ जाएंगे। अब आपको यहाँ से एक प्रोडक्ट को चूज़ कर लेना है जिसको आप बेसिकली प्रमोट करना चाहते हैं। जैसे कि मैं इसको प्रमोट करना चाहता हूँ तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, मेरे सामने प्रोडक्ट की सारी डिटेल्स आ जाएगी, इमेजेस वगैरह आ जाएगी, इसकी टाइटल वगैरह, डिस्क्रिप्शन वगैरह, प्राइस वगैरह, रिव्यूज़ वगैरह सब कुछ आपके सामने आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर मैं इसी प्रोडक्ट को प्रमोट करने वाला हूँ। तो सिंपली अब आपको इस प्रोडक्ट का एफर्ट लिंक जनरेट कर लेना है और नोट पैड के अंदर कॉपी कर लेना है। नेक्स्ट स्टेप में हम अपने प्रोडक्ट के लिए पिन्स क्रिएट करने वाले हैं, मीन्स यहाँ पर हम अपनी इमेज क्रिएट करने वाले हैं। तो इमेज क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं कैनवा का। तो सिंपली आपको जाना है कैनवा के ऊपर और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको सर्च के ऊपर जाना है, पिंटरेस्ट पिन इसको टाइप कर देना है, आपके सामने न्यू पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे जिनको आप चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको एक टेम्पलेट को चूज़ कर लेना है। पहले मैं यहाँ पर इसको ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से मैं ब्लैंक टेम्पलेट को चूज़ कर लेता हूँ क्योंकि मैं स्क्रैच से यहाँ पर अपनी पिन बनाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया। अब आपको आना है सर्च के ऊपर एंड यहाँ पर आपको टाइप कर देना है कॉलेज बैग। आपके सामने बहुत सारे टेम्पलेट्स आ जाएंगे। अब आपको यहाँ से एक टेम्पलेट को चूज़ कर लेना है और इसको आपको कस्टमाइज़ कर लेना है। जैसे कि मैं यहाँ पर इसी का एग्जांपल ले लेता हूँ, तो इसको मैं यहाँ पर ओपन कर दूंगा। अब मुझे यहाँ पर अपने प्रोडक्ट की इमेज को लगाना है, तो पहले मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं प्रोडक्ट की इमेज को डाउनलोड कर लूँगा, इसके बैकग्राउंड को हटा दूंगा। उसके बाद अगेन हम यहाँ पर आएंगे, पहले हम इसको यहाँ पर डिलीट कर देते हैं, तो इसको मैं यहाँ से थोड़ा सा डिलीट कर देता हूँ।
ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर मैं इस पूरे पार्ट को डिलीट करने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ पर मैंने इसको डिलीट कर दिया है। अब मैं यहाँ पर अपने प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर दूंगा। तो मैं जाऊँगा अपलोड्स के ऊपर, अपलोड फाइल इसके ऊपर क्लिक करूँगा, प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर ओपन कर दूँगा और अपनी मर्जी के अनुसार मैं यहाँ पर इस तरीके से इसको कस्टमाइज़ कर दूँगा। ओके, अब मुझे यहाँ पर भी अपने प्रोडक्ट की इमेज को लगाना है तो मैं इसको यहाँ पर डिलीट कर दूँगा। इसको भी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको मैं ऐसे रहने दूँगा एंड यहाँ से मैं इसकी इमेज को ड्रॉप कर दूँगा। ओके, इसको मैं अगेन यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ और अच्छे से मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से ड्रॉप कर दूँगा। ओके, तो यहाँ पर भी मैंने अपने प्रोडक्ट की इमेज को लगा दिया है एंड यहाँ पर मैं टैप कर दूंगा बैग्स। ओके, अब उसके बाद मुझे यहाँ पर अपने प्रोडक्ट का नेम रखना है, तो पहले मैं इसको थोड़ा सा और कस्टमाइज़ कर लेता हूँ ताकि थोड़ा प्रोफेशनल लगे। ओके, तो इस तरीके से इसको मैंने यहाँ पर सेट कर दिया है। अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, इसको मैं यहाँ पर डिलीट करने वाला हूँ। यहाँ पर मैं इसका नेम रखने वाला हूँ, तो अगेन मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं चूज़ कर लूँगा बैकपैक फॉर वुमेन गर्ल्स। इस प्रकार से यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा। उसके बाद अगेन हम यहाँ पर आएंगे, यहाँ से हम इसको डिलीट कर देंगे। पहले मैं इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पर इस तरीके से कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। बैक फॉर इसको मैं यहाँ पर रखने वाला हूँ, इतने पार्ट्स को मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा, इसको मैं इस तरीके से यहाँ पर डिलीट कर दूँगा एंड इस वाले पार्ट को मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। ओके, अब इसको मैं थोड़ा सा साइज़ इसका मैं इंक्रीज़ करने वाला हूँ। ओके, तो इसका साइज़ मैं इस तरीके से यहाँ पर इंक्रीज़ कर दूँगा ताकि थोड़ा प्रोफेशनल लगे एंड यहाँ से इसके साइज़ को मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूंगा ताकि ये प्रोफेशनल दिखाई दे। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने इसको बना लिया है। ओके, अगर आप इसको भी कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो इसको भी आप यहाँ पर कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कॉलेज बैग्स फॉर गर्ल्स। ठीक है, इस तरीके से मैंने यहाँ पर लिख दिया है। ओके, अगर आप इसके कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर इसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं। जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर रेड रख लेता हूँ और नीचे वाले के अंदर मैं यहाँ पर येलो रख लेता हूँ। ओके, इस तरीके से मैंने यहाँ पर अपनी पिन बना लिया है। अगर आप इसके कलर को भी चेंज करना चाहते हैं, मैं ब्लैक करना चाह रहा हूँ, तो उसको भी आप कर सकते हैं। और भी अच्छे से आपको यहाँ पर अपनी पिन को कस्टमाइज़ कर लेना है। अभी मुझे थोड़ा सा वीक लग रहा है, मैं अगेन यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ से मैं फैशनेबल इसको भी कॉपी कर लूँगा। ओके, अगेन मैं यहाँ पर आने वाला हूँ एंड यहाँ पर कर दूँगा इसको कॉपी इस तरीके से। ओके, एंड थोड़ा सा मैं इसको कस्टमाइज़ कर लूँगा इस तरीके से। ओके, थोड़ा सा इसको कस्टमाइज़ करना पड़ेगा, पहले साइज़ इसका डिक्रीज़ कर लेता हूँ। ओके, पहले पूरा कॉपी कर लूँगा। ओके, थोड़ा साइज़ मैं इसका डिक्रीज़ कर दूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पर टिक करने वाला हूँ, इसको मैं थोड़ा पीछे लेके जाऊँगा एंड इसको मैं यहाँ पर सेट करने वाला हूँ इस तरीके से। ओके, ओके, ये सेट नहीं हो रहा, पहले मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ पूरा। ओके, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ से, उसको मैं पूरा ही डिलीट करने वाला हूँ ताकि मैं यहाँ पर अपने तरीके से अपना जो भी कंटेंट है उसको ऐड कर सकूँ। ठीक है, थोड़ा प्रोफेशनल बनाने, बनाना मैं आपको यहाँ पर सिखा रहा हूँ ताकि आप यहाँ पर प्रोफेशनल अपना कंटेंट बना सकें। ओके, क्योंकि अगर आप ऐसा वैसे बनाएंगे तो कुछ भी क्लिक्स वगैरह आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। थोड़ा प्रोफेशनल मैं आपको बनाना बता रहा हूँ। ओके, तो यहाँ से पहले मैं इसको हटा देता हूँ। ओके, इसको मैं थोड़ा सा नीचे लेके आऊँगा टेक्स्ट को यहाँ पर इस तरीके से, साइज़ इसका मैं डिक्रीज़ कर दूँगा। ठीक है, इसको थोड़ा और डिक्रीज़ कर देते हैं। ओके, एंड इसको मैं थोड़ा सा इंक्रीज़ कर दूंगा, इधर से भी थोड़ा इंक्रीज़ कर दूंगा। ठीक है, इसको मैं बैक कर दूंगा। हाँ, अब सही है यहाँ पर ये। इसको मैं यहाँ पर इस तरीके से फिट कर दूंगा। अब मैं इसको कॉपी करूँगा, थोड़ा साइज इसका इंक्रीज़ कर दूंगा इस तरीके से। ओके, अब थोड़ा प्रोफेशनल लग रहा है एंड यहाँ पर मैं इस तरीके से इसको सेट कर दूंगा। ओके, एंड थोड़ा सा इसको मैं यहाँ पर ड्रॉप कर दूंगा। इसका कलर मैं अब यहाँ पर रेड रखने वाला हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पर थोड़ी मेहनत करना है, अच्छे से टेक्स्ट वगैरह को कस्टमाइज़ करना है, कंटेंट वगैरह कस्टमाइज़ कर लेना है और एक प्रोफेशनल सा आपको यहाँ पर पिन बना लेना है। अगर आप इसके बैकग्राउंड के कलर को भी चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि मान लो मैं यहाँ पर कोई कलर चूज़ करके देख लेता हूँ, ये कलर देखते हैं, अच्छा नहीं लग रहा है, ये भी अच्छा नहीं लग रहा है, ये भी अच्छा, यहाँ ये थोड़ा सही से लग रहा है मुझे यहाँ पर। ठीक है, ये थोड़ा सही से लग रहा है, मैं इसको यहाँ पर रखने वाला हूँ। अब मैं शेयर इसके ऊपर क्लिक करूँगा, डाउनलोड इसके ऊपर क्लिक करूँगा, जेपीजी इसके ऊपर क्लिक करूँगा एंड यहाँ से मैं अपनी पिन को डाउनलोड कर लूँगा। आपको थोड़ी और मेहनत करना है और अच्छी सी पिन यहाँ पर बना लेना है। ओके, तो इस तरीके से यहाँ पर मैंने अपनी पिन बना ली है। अब नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम अपने प्रोडक्ट के लिए सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करेंगे। तो सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले चैट जीपीटी का, तो सिंपली आपको जाना चैट जीपीटी के ऊपर, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अब आपको यहाँ पर प्रॉम्प्ट टाइप करना है, जैसे कि मैंने अब लिखा है I want to promote college bags for girl, so write article for it and also place C T R for affiliate links. तो इसने यहाँ पर मुझे एक बेहतरीन सा आर्टिकल बनाकर दे दिया, जिसके अंदर इसने कॉल टू एक्शंस भी दे दिए हैं, जिसके अंदर मैं अपने एफिलिएट प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर सकता हूँ। ओके, अब मैं यहाँ से इसको कॉपी कर लूँगा, तो यहाँ से मैं जाता हूँ एंड यहाँ से मैं पूरे आर्टिकल को कॉपी कर लूँगा। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा। ओके ओके ठीक है, तो यहाँ पर मैं आऊँगा, यहाँ से इसको मैं कंप्लीट कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। ओके, कब कॉपी कर लिया है। उसके बाद आपको जाना गूगल साइट्स के ऊपर, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर एक पेज को ओपन करना है, इसको आपको डिलीट कर देना है, टेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ओके, पहले आपको यहाँ पर अगेन टेक्स्ट इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हम क्या करेंगे, कंप्लीट आर्टिकल को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके टाइटल को कॉपी कर लेंगे। यहाँ से हम, यहाँ से इसको हम डिलीट कर देंगे इस तरीके से।
ठीक है। एंड यहाँ पर मैं इसके टाइटल को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, इस पार्ट को मैं यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पर कस्टमाइज़ करने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं टाइटल इसको चूज़ कर लूँगा, जॉर्जिया इसको चूज़ कर लूँगा, साइज थर्टी फोर रखने वाला हूँ, कलर मैं इसका प्रोवाइड कर दूँगा एंड इसको मैं मिडिल में सेट कर दूँगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, प्रोडक्ट की इमेज वगैरह भी अपलोड कर देते हैं ताकि थोड़ा प्रोफेशनल लगे। तो अपलोड इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से हम प्रोडक्ट की इमेज को अपलोड कर देंगे, मिडिल में इसको सेट कर देंगे। जितने भी प्रोडक्ट्स आप यहाँ पर प्रमोट करना चाहते हैं सभी की इमेजेस को आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर कॉल टू एक्शंस मिले हुए हैं, आपको उनको कॉपी करना है, देन इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने effort link copy and paste कर देना है। यहाँ पर भी आपको अपने effort link copy and paste करना है, यहाँ पर भी करना है, यहाँ पर भी कर देना और यहाँ पर भी आपको अपने effort link copy and paste कर देना है। और यहाँ पर आपको अपनी सिंगल पेज वेबसाइट को बना लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर मैं जो मेरा मेन कीवर्ड था उसको मैं अगेन यहाँ से कॉपी कर लूँगा। अगेन यहाँ पर आएंगे, कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे, ओके। एंड उसके बाद आपको यहाँ पर पब्लिश का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको उसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट को पब्लिश कर लेना है। देन व्यू इसके ऊपर क्लिक करना है, वेबसाइट आपके यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने अपनी वेबसाइट भी क्रिएट कर लिया है। अब हम अपने प्रोडक्ट के लिए टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन क्रिएट करने वाले हैं ताकि हम यहाँ पर अपनी पिन बना सकें। तो उसको भी मैंने यहाँ पर क्रिएट कर लिया है। ओनली मैंने यहाँ पर कमांड दिया था कि इस आर्टिकल के अनुसार आपको यहाँ पर पिंटरेस्ट पिन के लिए टाइटल डिस्क्रिप्शन हैशटैग क्रिएट करना है, इसने मुझे बना कर दे दिया। अब आपको ओनली यहाँ पर क्या करना है, ओनली आपको यहाँ पर अपनी पिन पब्लिश करना है। तो सबसे पहले आपको जाना है पिंटरेस्ट के ऊपर, इसके ऊपर अपना बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लेना है। और बिजनेस अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं ऑलरेडी मैं आपको अपनी प्रीवियस वीडियोस बता चुका हूँ, नहीं तो आपको हमारी प्लेलिस्ट के ऊपर जाना है, वहाँ पर आपको पिंटरेस्ट की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर आपको बिजनेस अकाउंट क्रिएट करने वाली वीडियो मिल जाएगी, उसको देख लेना है और पिंटरेस्ट के ऊपर बिजनेस अकाउंट क्रिएट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है, थ्री डॉट इसके ऊपर क्लिक करना है, क्रिएट पिन इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी पिन को ओपन कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ओपन किया है। यहाँ पर आपको अपना टाइटल डाल देना है, तो यहाँ से मैं टाइटल कॉपी कर लूँगा इस तरीके से एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पर आपको अपना डिस्क्रिप्शन डाल देना है, तो यहाँ से मैं डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लूँगा इस तरीके से। हैशटैग भी कॉपी हो चुके हैं, उसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। यहाँ पर आपको अपनी सिंगल पेज वेबसाइट को ऐड करना है, तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा एंड इसको यहाँ पर मैं ऐड कर दूंगा। यहाँ पर आपको अपना बोर्ड वगैरह क्रिएट करना है, उसके अंदर आपको अपने पिन को सेव कर देना है, टैक्स वगैरह लगा देना है, जैसे कि मैं बैग्स वगैरह का टैक्स लगा देता हूँ, बैग्स, ठीक है ना, shoe bag, women bags for by shape, इस प्रकार से आपको यहाँ पर टैक्स लगा देना है। देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पिंटरेस्ट के ऊपर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर लेना है। इस स्ट्रैटेजी को आपको अगेन एंड अगेन अप्लाई करना है। अगर आप इस स्ट्रैटेजी को अगेन एंड अगेन अप्लाई करेंगे, डेफिनेटली आप अपने अकाउंट को ग्रो कर पाएंगे और आप अपने अकाउंट के ऊपर बहुत सारा ट्रैफिक ड्राइव कर पाएंगे जो आप अपनी वेबसाइट लेके ऊपर लेके आ पाएंगे, उसके माध्यम से अपने प्रोडक्ट्स के ऊपर लेके आएंगे, वहाँ से आपके प्रोडक्ट सेल होंगे और आप यहाँ पर मनी मेक कर पाएंगे।
I hope आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ में आया होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो मैं आपसे यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो के ऊपर कम से कम हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम आपके साथ शेयर कर पाएँ।